तो चलिए आए बीदर्थिगन हम लोग आज मैद का क्लास स्टार्ट करते हैं जिसमें के संख्या पद्धति को हम आज पढ़ते हैं और फ्रेस उसका पूरा आपको एक एक करके सारा निकाने करते हैं परिवासा के साथ आपको हम समझाने की कुशिश करते हैं और आप समझने क संख्या पंद्धति नंबर सिस्टम कोई भी संख्या थोड़ा समय एक साउट विलिक राया पर संख्या के अंतरगत आने वाले अंख्या के अंतरगत आने वाले अंख्या करमसा तो आप लोग ध्यान देजिएगा कितने हैं जीरो वण टू थ्री फोर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन अर्थात मैं खा सकता हूँ कि दस अंख्या है जीरो एक दू तीन चार पांच छे साथ आट नो इन्ही संख्याओं से हम अर्वों खर्वों संख्या हैं जितनी भी संख्या आती हैं संसार में जितनी भी संख्याओं का रुपांतरों होता है वो सभी के सभी संख्या इन्ही से बनता है इन्ही से निर्मान होता है तो यह हो गया संख्या बनने का अब थोड़ा सा क्या होता किसी संख्या को यह आपको बता एक संख्या इसमें आएंगे कौन उसके बाद एक और एक आपका है एक नया दे रहा हूं कुछ तो कहने करते हैं दाई से बाई उर किसी संख्या को हम जो मानते हैं या कैसे जानेंगे कि कितना लाख है कितना क्रोर है कितना हजार है कितने हैं सिकड़ा है एक सो एक दूसो है उसके लिए किसी संख्या को दाई से बाई और की तरब तरब तो पाली संख्या हम किस प्रका से बोलते हैं तरब के लिए देता हूं पले में के लिए हम क्या बोलते हैं इकाही फिर बोलते हैं दाही मैं बता दूँगा कितना कितना से क्या किसमे होगा पहले सुन लिए इकाही दाई दाही सेक्ड़ा हजार हजार दाही सेक्ड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड अरब ध्यान दिजे इससे और भी आगे होता है अरफ अरफ दाही सेक्ड़ा हजार दस जार लाख दस लाख करोड दस करोड अरब खरब शंक मासँ इस तरह सोता है दस अरब फिर दस खरब दस खरब संक मा संक इस तरह हम जानते हैं लिए इतना सा कम से कम ध्यान दिजे इसके अंदर से आंग से बहार अब नहीं जाएंगे जहां तक का मान पूट किया गया है और उसके बाद हम अनंत रूप दरसाते हैं जिसको हम इंप्लेट करते हैं तो आएक संक्या एक कोई संक्या यह संक्या में ऀक संक्या प्लॉफ किसी भी संक्या का अंतिम अर्था चोर दाएं की चौर संद्ख्या इकऐक प्लाएंगे उसके बाद दूसरी जैसे आएंगे दाए ही होगा दो ङंक तक फिर दा रहा है बाइसे नहीं दाइसे आ रहा है दाई में तीन अंक का अगर लिए मत वह से प्लैसर हजाएगा of advocation में तू वहांते चार रग़ए बसे पांच आजाएगा लाक में जाएगा तो 6 क्योंकि एक के साथ 5-0 या उसकी जितने संख्या इस परकार से हम 10 लाक में आएंगे तो 7 इसमें आएंगे 8 इसमें आएंगे फिर 9 इस तरह से 10 आगे जाएगा कोई दिक्कत यह संख्या आप लोग जानते भी होंगे कि आप लोग अब बड़े हो गया और परिशा देते हैं इसलिए आप लोग इसमें यह जानते होंगे पहले भी लेकिन मेरा कहना है कि सायद कुछ बच्चे इसमें नहीं इसकी जनकारी होगी इसलिए मैं सुरु सबको बताने जा रहा हूं इसमें कोई प्रिशानी नहीं तो यह रहा कि आपको संख्या बनाने के लिए निर्मान करेंगे कहां से आव इस में संख्या पद्रति के आंतर-घ्थम क्या आपको देने वाले हैं कि संख्या पद्रती में सर आता है कि अर्था धालनमर तो अब मैं स्टार्ट करता आपको प्राक्रिश संख्या से तो आये तो चलिए हम स्टार्ट करते है प्राकृत संख्या जैसे आप नेचरल नंबर इंगलिस में बोलते हैं एसे कमशपय हुप हिंदी है जरूर जाने हैं तो चलिए प्राकृत संख्या अर्था नेचरल नंबर आप लोग जनते हैं गोड़े भगवान आप लोग बोलते हैं यह क्या है और यह प्रकृतिक अर्थाफ प्राकृति में कुछ घठना यह जो घठती है वो सब को हीं एक इस वार का गया वह कुछ द्यावां समानते हैं उसी प्रकार से हमESE प्राक्रशक्रादी Komm signed जो हमारे पहले से पर्मानित क्या गया है ऊसी मान को हम कहेंगे प्राक्रशक्रादी संख्या दो चलिए हम इसका प्रिवासा लिख थे नॉर्मल सी भासा है और हम बहुत सराल भासा देंगे हर अनिये हट के नॉर्मल अफसा देंगे गिंती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं प्राकृत संख्या कहते हैं इसका समुझ इसे हम एन के द्वारा सुझ करते हैं इसे या इसके समुझ को इसे बड़ी एन के द्वारा सुचित क्या जाता है जाता है आईए हम इसको समुझ के अंतर गरते हैं समुझ का भाग है कि अर्था उसके आंत में कितने हाते हैं उनको आप एक समुझ में आपको एक साथ में आपको दिखा देंगे आईए एक्जामपल के तौर पर आपको दिखा रहे हैं वन प्रारम इसी में कोशन एक हो रहा था प्राक्र सेंगा पालांग अर्था पाली सेंग क्या कौन है वन है दूसरी कौन है टू है इस तर गिंती जाएंगे इस पर चलता रहेगा जो आपको लिखाए हैं यहां तक पहुंचेगा यहां से आगे भी निल निल तक संख मासंख तक जा सकता है लेकिन इसको आम लाश्ट में क्या लिखते हैं आपको अनंत लेकिन केवल गिंती और पोजिटिव संख्या इसमें निगेटिव नहीं आएगा धनात्मक सभी धनात्मक संख्या होंगे और पूर्ण रूप से तो यही आपका समोच का रूप संबॉल देखा दिया आपको त तक नहीं जुड़े हमारे चैनल से जुड़ जाएं और सब्सक्राइब कर दें जल से जल क्योंकि यह कलास आप लोगों का और आप लोगों के लिए ततपर त्यार है इसलिए आप लोगों का यह पूरा परिबार है इनमें आप जल से जल जुड़ जाएए यह अपने क्रें हम आपको समान करेंगे क्योंकि परीवार को परिवार तब जब एक जैसा प्यार भाव असने रखते हैं तो यह आगे प्ढ़ते हैं है है तो द०्सरा हम पड़ते हैं है कि प्राक्रति संख्या के बारब पूर्न अब किए प्राकृतिक के कि दस आया उटके जीरो आया काँ से इसी को पूर्ण के बात करेंगा चर्चान तो पूर्ण संख्या पूर्ण संख्या ओच चार कोई बात नहीं है मैं दस ले लोंगा होल नंबर होल नंबर कि चलिए पूर्ण संख्या अर्था पूरा हो गया अब इसके स्वाब कोई संख्या नहीं सकता है अब उसी का जो मौन होगा उसी हम पूर्ण कहेंगे तो चलिए कहते हैं गिल्ती संख्या में जीरो सामिल हो जाने पूर्ण संख्या हो जाता है एक आप का सकते हैं प्राक्ति स तो आईए लिखते हैं हम लोग गिंती की संख्या में सुन्य के सामील होने पर होने पर पूर्ण संख्या कहलाता है इसे डवलू दुआरा सुचित क्या जाता है सुचित क्या जाता है आईया हम तो समुच में दिखाते हैं आपको समुच में क्या सभी गिंती संख्या हुआ ही रहेंगे किवाल हम फर्ष्ट में 0 लगा देंगे आपको दस्तार है आईये जीरो वन टू अवही सभी रहेंगे प्राक्रितिक संख्या पूर्ण संख्या है सभी प्राक्रितिक संख्या है संख्या पूर्ण संख्या है लेकिन सभी पूर्ण संख्या प्राक्रितिक संख्या नहीं है क्यों जीरो जीरो प्राक्रितिक संख्या पूर्ण संख्या पूर्ण संख्या नहीं है इस प्रकार से हम लिखते जाएंगे कहा गया है सारे धर्ती या आस्मान को हम कागज बना लें और जितने समंदर है उसे हम इंक सियाई और जितने लकड़ियां उसको हम अपना कलम बना ले और लिखा जाए तो भी हम लीक नहीं पाएंगे संख्या को इसलिए हम आपको एक अनुमानित और लाश्ट में हम आपको अनन्त इन्पनेट का रूथ देते हैं आई यह दिया होगी आप पुर्ण संख्या उसके बाद तोड़ा सा और आजाओ जितने भी कुछ संख्या इसके अंतर गाथ थाम को आपको सामरे में तरत परसूत कर लें अब आता है ओभाज संख्या ओभाज और भाज उसके पाद संबिसंभी आता है इसे बताओंगा पहले आईए ओभाज संख्या ओभाज संख्या चलिए बच्चों आप लोग सब्सक्राइब लुटनक्ष नमबर क्या होता है प्राइब इपंठ इंबर साथ साथ बोल कि यह आप लोग सुन रहे हैं सुन सकते हैं अपने मन में बोल लिए लिन बोलिए बोलते जाए आँ अबाज संख्या प्राइम नम्बर तो चलिए वोग प्राइन नमबर भी पस ओ भाज मतलब ऑ मतलब नहीं भाज भाज नहीं लगने वाला से किसी से लगेगा लगेगा वो क्यावल दो से मतलब दो संख्याओं से एक या स्वें से बांकि किसी से नहीं एक या स्वें से बांकि किसी से नहीं आगे लिख दोते हैं वैसी संख्या जो एक एवं स्वें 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 से विभाजित विभाजित हूँ वैसी संख्या जो वन या स्वें से बांकि कोई दिकर नहीं या भी या एवं भी देजिए कोई दिकर नहीं हम आपको एवं लिख दिया है और जबादा स्वें से विभाजित हूँ उसे वभाज संख्या तहते हैं इसे हम दस आते किसे प्राइम नमर को सौट में प्राइम नमर को अवा संख्या को पी पी इसे पी द्वारा सुचित क्या जाता है अब इसे आप उप्सें में देखा रहा हूँ उदारन के तौर पर आगी है अगे अगा कि पास्ट पर्श्ट प्राइम नमर को टू है तो से श्टाट सरेति एप हैं एक और एक शेंख्या आप पर एक से संघ्म संख्या निकल गया है विसंख्या संघ्ट एक और यह तो एक कल्या हो गया इसके पिसम संक्या हो रखा हमारे अब हटा दिया अब दो समब है और अभाज भी है एक ही एसाथ कोई संक्या है जो अबहाज संक्या में संक्या है ऐसा भी एक जाम में आता है कि दो संख्या है दो एक संख्या है और एक ओभा संख्या भी है तो आप सर में आता है वह कौँसा ओभा संख्या है जो संख्या है तो वो दो है और वो पाली संख्या है पर्थम दो त्री फाइब सेवन आप कहते हैं इसमें के सर नो क्यों ने होगा तो नो में आप दिखें तीन से भाग लगता है तो नहीं होगा इसलिए यहां से 11, 13, 17, 19, 23 29, 31, 37, इस तरह से हम जाएंगे तो आपको 100 तक में आपको लिख सकते हैं और 100 तक में 25 अंख होंगे जो अवासंख्या होगा और 50 तक में 15 अवासंख्या होंगे तो 50 तक में 15 होंगे और उधर 50 के बाद 51 उधर जाएगा तो 10 होंगे इसा भी कुस्या आता है कि 1 से 50 तक में कितने वासंख्या है तो 15 फड़ाग मार देना होंगे कभी ऐसा भी आएगा कि 51 से लेकर 100 के बीच में कितने वासंख्या है तो गिन्ना नहीं है दस मार देना है अगर आपको आ जाए वान से लेकर के 100 तक में कितने पचीस तो लिक भी लिजेगा आप ध्यान से देखते हुए डौट डौट दे दता हूं कि इस परदार से अनंत आएंगे और भी कि अब आपके समने जो मैं बोला कि भाज भाज अरता डिवाइड भाज या डिवाइड संख्या डिवाइड भी या जो भाज संख्या डिवाइड संख्या यहां पर मैंने संख्या नहीं लिखा तो आईए तो भाज संख्या आप लोग खुद इसमें जान रहें भाज संख्या मतब जिसमें भाज लगे अन से भी स्वाइड से तो लगे गा ही वह अन से तो लगे गा ही लेकिन और भी किसी अन से अर्था अपने से छोड करके भी वैसी संख्या जो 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 स्वयां एबम एबम अन्य एबम एक को यह नहीं कि एक को एक को छोड कर अन संख्या से भाग लगे वैसी संख्या यह वाम लिकिये दिये हैं भाग लगे उसे भाज संख्या करते हैं भाज संख्या करते हैं तो आईए डिवाइड संख्या का हम दरसाते हैं समूझ के अंतरगत तो भाज संख्या को ऐसे नॉर्मल कहा जाए तो वन को भी लिया गया है वन को और नहीं तो छोड़ी आठा है यह सब विसम सम में ऐसे भाज संख्या में आते हैं फोर इस्ट्रा अच्छे तीन में नहीं तीन में तो इस्ट्राप दो से लगा चार से भी लगा यह तो हुआ ना आये चार छे वह नो वह दस्ट्राइब होंगे आठ भी होंगे आठ होंगे नो होंगे दस होंगे ट्वाल फोर फिप्टीन इस तरह से के व्य संख्या हैं भाष संख्या होंगे तो आई यह आप लोग इसे उतार लेंका और कुछ संख्या होंगे थोड़ा दूचार जल्द-जल्द आपको कर देते हैं उसके बाद आपको कुछ मूल बताएंगे जो भाग पर ले टेर कई बच्चे कभी-कभी का दितें एक से जारे किसी जाने किसमें इस बहाग लग जाए oh तो उसके अलब को सुक्ष्म और स्रल बताओंगा कि कोस्टन को देखते हैं आप बता जिए किस से भाग लगेगा या ने लगेगा तो मैं वही बताओंगा आपको इसके बताने के बाद तो चलिए आप लोग इसे अपना पेन और कोपी पे साध उतार ले होंगे और अपने मा में ने उसके लिए किया सभी प्रakyet संख्या पूल संख्या हो गया सभी पूर्ण संख्या परच्ण के आह नहीं क्या सभीओ ऑवासं संख्या पूर्ण संक्या हो क्या सभी ओभा संख्या प्राक्षिन क्या है हाँ तो चलिए यहां तक आप लोग इन क्लियर कर लिया हुआ तो मैं इसे आप मिटा देना मिटा देता हूं और अगर परसानी हो तो आप वीडियो को रोक करके आप उतार लेज़ेगा ओके चलिए मीडिया से कोई बात नहीं जितना आप लोग इसको अपने रिमेंबर थाथ याद किजिएगा और जितने भी प्रस्ण आपको दे रहे हैं यह मुख पॉइंट है जो कि अब्जेक्टिव के लिए बहुत अतियावस्या खार महत पूर्ण है क्योंकि उससे में आप छोड़ा चुटा ही प्रस्ण फज जाएगा आपका एक नमर घड़ जाएगा और एक नमर का अगर नहीं मारना मतब पांच नमर का चला जाना क्योंकि एक प्रस्ण आप जवाब देते हैं तो पांच नमर आपको आता है इसलिए किसी चीज को पढ़ कि हमें संख्या है कि अब है नमबर अगर अगर अच्छी तरह जानना है साम संख्या जिसमें की दो से भाग लगे अब यह नहीं केवल दो से लगे यह में नॉर्माल दिया कम से कम दो से लगना चाहिए अब 4 जाए 6 से लग जाए 8 से लग जाए 10 से लग जाए उससे परिशाई नहीं है निकम से कम दस मुद्ट से भाग लगे जिससे चार ही है दो ही खुद है तो वह भी संख्या है आए रिब कि वैसी संख्या जिसमें दो से पूरा-पूरा यह नहीं कि बटे में रह जाया है पॉर्ट में रह जाया है ऐसा नहीं पूरा-पूरा दो से पूरा-पूरा भाग लगे उसे क्या किजएगा साम संख्या कहते हैं साम संख्या कहेंगे इवेन नमर आईए कितना लिखेंगे कि इसे कितना सुझित करते हैं यह समझे आपे दो चार छे आट दस बस टुवल दो कांतर इन दोनों के बीच दो कांतर साम संख्या हो या भी सम दोनों में अंतर दो ही होता है कभी कभी एक्जाम में आता है आप दसाम में पढ़े होंगे कि दो संख्या हो दो धनात्मक भी सम सम्-पुर्णाउंकौं के भर्गों का जो अब भी सम करें दो धनात्मक सम्-पुर्णाउंक निए अन्तर दुनों में कि अपक्स मनें गत्व डूसरा अक्स प्लस टू ही मन पढ़ेगा बस अपको लेकर उन्हें के बाद अंसर आपका अगर सम्-बात निया सम्-गे आएगा डॉट डॉट अर्थात लाश्णम अनन्द देते हैं मैं लिखता रहा जाओंगा और यह बोर्ड भी उसके लिए बहुत छोटा पड़ जाएगा और आप भी खुद लिख सकते हैं केवल मैं नहीं चलिए और भी समसंख्या जाओं लेते हैं और भी समसंख्या और्ड क्या होता है इंग्लिस और इस हिंदी जानते हैं काफी है एसम लिख देते हैं और्ड और नमबर वैसी संख्या जिसमें दो से भाग नहीं लगए बस यही उसका उसका बेप्रित बोलना है क्या बोलना है वैसी संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग नो लगे या नहीं लगे कोई दिक्कात नो लगे उससे क्या कियेंगे उससे बिसम क्या कहते हैं कोई दिक्कात कोई प्रसाई नहीं चली अब इससे हम देखा देते हैं ऐसे ओडी डाल देते हैं सोट में तो वान भी है वान थ्री फाइब सेबन नाइन अलेवन थर्टिन फिट्टिन इस तरह से अनद ठिक आब यह शाँ मैं आप लोगों बता दूं कि रिनात्माग संक्या और धनात्माग रीन मतलब जिसमें मैं चार्ज हो दान मतला उसने पालाश चार्ज। देख जैसे मैं लोगे माइनस वान माइनस टू माइनस थिर देते हैं ना तो यह सब जाए गर नात्मक में पालाश में वान ऐसे पालाश को नहीं भी दिखाया था अगर नॉर्माल यह सब लिखाओं में यह सब के सब पोजिटिव है कई रहती दिखेगा यह वर माइनस रीम है यह कहने करता है कि हम ऐसा कर्ज इंसान को याद दिलाते रहता है मैं कर्दारों कैसे इसको छुट करा पाएं इसलिए परिसानी है लेकिन यह तो किसी दूअट का पैसा है इसलिए इसको मेजा दिखता है आए तो पहले सब्सक्राइब इसलिए यह चान दान आजए इसलिए क्या और और रिन नहीं लिखते हैं अर्थाथ इंडिजर्स नंबर में पुर्ण पुर्ण आंग ऑके पुर्ण बोल दियां पुर्ण आँग इंटिजर्स नंबर ओके आईए इंटिजर्स नंबर के बारे में पुर्णांग संख्या सभी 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 पुर्ण संख्या दान अबम रीन में अगर सामिल कर देते हैं वो सभी पुर्णांग संख्या कलाता है लिग देजे सभी पुर्म संख्या के के पुर्म संख्या के धनात्मक एवं रिनात्मक इसलिए मैं बात पहले कि आपको धनात्म रहे हैं संख्या के समुच समुच को पुर्म संख्या काता है इसे बड़ी जैड के दुआरा सुचित क्या जाता है क्या जाता है थोड़ा कहें अगर हिंदी का इमीज हो जाए वो लिखने में आप लोग आप सुधार लेजेगा साइद इससे नहीं होना चाहिए आए अब जनना चाहते हैं इसी जिए आप और चीज़ लिखेंगा हम संध्या रेखा क्या लिखेंगे हैं संध्या रेखात कभी आप लोग लोग पढ़ेंगे सेवने पढ़ेंगे शंध्या रेखा प्रतर साइजी वह अभी तो वह हमब्स में अ late side रीन चार्ज को लेते हैं और राइट साइड आपको अगाश देखा देते हैं डॉट डॉट अर्था अनन्त जाएंगे इदर भी और इदर भी इस प्रकार से इदर भी अनन्त जाएंगे तो कोई दिकत नहीं इसी में आप आपको बताते हैं संख्या रेखा यहीं पिथोड़ा देखाता आपको हम संख्या रेखा इसी संख्या को यह दिया हम एक रेखा जिसमें आप लोगोंने पढ़ा होगा कार्तिय तल अपने मैत में पढ़ा होगा नाइन टेनथ वाले पड़े होंगे कार्तिय तल जिसमें की चार भाग होते हैं तो आपको हम 36 रेखा अर्था एक एक एकस एकसिस पर आपको दिखाने वाले हम संख्या को यह एकस एकसिस है जो इस पर कार्श जाता है इदर को हम औको मरीन बोलते हैं और उतार धान तो धान मे हम लिए तो यह एकसे से मिठ बेज़ाग हम जीरो लिलते हैं कि क्योंकि एक चीज बता बता देते हैं कि जीरो क्या नवुद्भा सकते हैं ना तो द्हनात्मा का सकते है और धोनों भी लेजिए लेगा बने दर पॉजिटिव नेधर नेगेटिव अर्तात ना तो वो धनात्मा संख्या है ना तो रिनात्मा संख्या है आप जिस रूप में सुष्यकार कर लेजिए लेकिन वो है नहीं हाँ वो पूर्ण संख्या है हाँ परमे संख्या है ओके इसी को दिखाना ये संख्या रेखा पर इस प्रकार से दर्श आते हैं एदम समान लमाइप इस तरह और आगे जाएंगे जितनी संख्या रहेगा आपको दिखाना होगा कोई दिक्तत नहीं न हमाई साप आटिगन ध्यान पुर्पक्त देखना है आपको परिसानी नहीं होना अब हर बड़ाना नहीं है अब और कुछ आएंगा आपके पास साथ हम सलो बोल रहे हैं आपको ये परिसानी ऐसा मत आप आप आएंगे आपको समय में समय यह संद्यों में अजाएगा अब थोड़ा सा कुछ आपको डहां लिखा रहें ुच्री को thousand-th узна बढ़े और आपके दिमाग में छप जाए तो यह था एक संख्या रेक आपको एक चुटा सरूप दिखाए अब आता है पूर्ण संख्या उसके बाद आता है यह दो संख्या और है सामने में परिमे संख्या परिमे संख्या जिसे हम रेशनल नमर बोलते हैं रेशनल नमबर आईए रेशनल नमबर करते हैं वैसी संख्या जिसे पीवाई क्यू के रूप में व्यक्त या प्रगट कर सकते हैं में व्यक्त कर सकते हैं और क्यों इस नोट इक्वल जीरो क्या होना चाहिए क्यू का मान अर्थात हर नीचे जो हता है हर हर का मान जीरो नहीं होना चाहिए और जो भी संख्या हो है यह रिनात्मक हो सकता है धनात्मक हो सकता है लेकिन माइनस में भी हो सकता लेकिन हो जीरो नहीं हो अच्छे क्या कि यह आप पर में संख्या आए हम थोड़ा सा कुछ वजार लेते हैं पर में संख्या को क्यूं से दर्शाते हैं हम है को फस्यूं जीरो भी है यह जतना संख्या इस में लिखे न钱 सब के सब हर मैं संख्यां सब। जो भी दीजिए और भाय दीजिए एवाय है एजरी सब इक सबी क्या है क्या है पर मैं संख्यां 22 बटे 7 दिजे ये भी है 1.46 दिजे 2.47 में कौश्टक रेखा भी डालिए डॉट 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 अनन्त कई संख्या है इसी में आता आपका प्रस्ण ओपरी में संख्या इसी का छोटा सा रूप और भी है ओपर में संख्या मैं पहले एक चीज आपको बता देंगा इरेस्नल नंबर इरेस्नल नंबर इरेस्नल नंबर है यह जान दिजेगा ओपर में संख्या में दो पार्ट है संख्या जिसे है कि संख्या यह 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 संख् लाश्ट में खाता ही चलाए ऐसे खारें स्वासांस संख्या कहेंगे तो वह सांसांध संख्या केंगे ऐसे नाब आपको यह पर मैं संख्या में सौंत प्कड़ने के लिए कि हर रूप जो इसका राना चाहिए अगर पुगना फाइब के रूप में होगा या 2 या 5 पे भी रूप में होगा तो वही संख्या संख्या संथ होगा और उसके बाद अगर नहीं उस रूप में है वह संथ होगा यहीं भी एक साउट रूप है पकड़ने के लिए तो I am वह परमे संख्या परिवसा लिखते हैं वैसी संख्या जिसे पी वाई की रूप में नहीं लिखा जा सके है ओके जैसे में दिखाते हैं थो देख लिजिए एक्जाम्पल में इसे हम क्यू के साथ यहां पर आई डाल देते हैं समझ देगा कि ए रेस्टनल नंबर है ए रेस्टनल नंबर है आईए तो आप सौट में लिए एक्ठो जैसे जीरो पॉइंट फाइप रूट शिक्स त्री इस तरह से दिया और डॉट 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 यहां कहने कहना और और आप दिखेगा पाई का हम अब बाइस बैटे साथ यह परमे संख्या एक लिलीइल डॉट डॉट डोट को हटा करके पर intern आएगा इस तरह से इस तरह से जितनी संख्या आएंगे वह सब इक सभी ओपर मैं रूप होगा और को आप समाझ रहे हैं तो यह पर मैं ओपर मैं संख्या अब एक प्रस्ण आता आपका लाश्ट मेना छूट गया है और मैं वह लिख देना चाहता हूं इसी जिगार पर पड़े यह सभी बास्तिविक संख्या के लिए ही पड़े आप किसके लिए बास्तिविक संख्या यह जितना है यह जितना मैंने संख्या लिखा प्राकृतिक से ले करके यह आपको लाश्ट तक मैंने ओपर में संख्या लिखा यह आएक दुखा को छूट भी गया वह सभी के कि इस innovation a गया है अब दू-मए कर लाता हूं टो बथा सटा हो सकता हुए तो आपको कि लुबाद कि शंख्यां का पार्ट पर्माइ और ऑपरमे ऑपरमे एक पार्ण परम defense ऑप में same ऐगर बहुत आप हो बास्था okay तो बस्तों कहा सकते हैं पर मोंस्तों संख्या करतेजí रियल नंबर इंगलिस में है इसका रियल नंबर परिवासा लिखेंगे सभी परी में एवां ओ परी में संख्या को यह संख्याओं को को वास्तिविक संख्या करते हैं वास्तिविक कहते हैं ओके कोई बात इसे हम आप से दसाते हैं एक रूप में आप देखी चुका है जो संख्याओं को लिखना है लिखें जिसको लिखना लिखें इसमें आप यह ने के टूबाइट त्री नहीं होगा टूबाइट नहीं होगा सभी आएंगे पाइभी होंगे इमान होंगे आएगा आएका और कोई घ्मान भी आएगा तो वह भी चलेगा रूप में आएगा जो भी से कहाई यह ने क्मेस्ति पिये जो लिख रहा हो यही केवल नहीं ऐसा को या इसा इसा को बना इतनी संख्या है आपके पाट का जिसे कि आप इसे लि कोई भी संख्या लिख दे अगर वह कहें कि अग्रों लिखते हैं चाहें डिग्री में रूप में किसी रूप में लेते हैं उसका रमॉन निकालता तो बच्छा अब इसमें दिवाइड हो जाता है पर में तो मैंने बता दिया अब परमें उपर में से आता है यहां पुर्णा बिडिविसाम साम उसके उनी उपर चले जिलाश्ट ओके कोई प्रिशाए नहीं यहां तक में को निचे नहीं दिख रहा था अजया तो फिर उसको मिटा देंगे इसलिए थोड़ा देखा देजी बाश्ट पिसलिया हो सिन लिया होगे आप लोग सभी विदार्थी कन सुन लिया होंगे इसको कि मैंने क्या बला तो और समझ भी लिया होंगे ओके तो विडियो को रोक रोक करके आप लिक लेंगे अच्छी तरह से और अपना सम याद कर लेंगे से